हे गाइस, आज हम देखने वाले हैं एक ऐसा IT share जो सिर्फ पैंसठ पैसे का मिल रहा है और भविष्य में इसकी कुछ संभावनाएँ अच्छी बन सकती हैं। क्या संभावनाएँ होंगी ये भी देखेंगे। और सबसे बड़ी बात यह है कि ये debt free है। तो चलिए देखते हैं। देखिए, पहला एक दिन का चार्ट देखते हैं तो साठ पैसे और पैंसठ पैसे के बीच में ये झूलता रहा है। बहुत समय से इसी के बीच ये कंसोलिडेट कर रहा है। देखिए, एक महीने का देखेंगे तब भी साठ और पैंसठ का ही है इसका, साठ पैसे लो पैंसठ पैसा हाई। एक महीने का चार्ट देखेंगे थोड़े से नेगेटिव रिटर्न्स हैं, लगभग लगभग तेरह परसेंट। एक साल का आप देखते हैं तो बहुत अच्छे रिटर्न यहाँ पर दिए हैं इसने एक साल में, ये दिए हैं लगभग दो सौ पच्चीस परसेंट के आसपास। देखिए, और long term अगर इसको हम देखेंगे, मैक्सिमम चार्ट अगर देखते हैं कंपनी का, तो देखिए चार से पाँच साल जो है एक ही रेंज में ये ट्रेड करता रहा। उसका कारण ये था कि ये जो है मंडे टू मंडे ट्रेड होता था और इसने जो है सेबी को जो फीस होती है सेबी की ट्रेडिंग की, वो फीस जमा नहीं कर पा रहा था क्योंकि पैसे नहीं थे। तो फिर ये एक ही रेंज में करता रहा, पाँच पैसे से पंद्रह पैसे के बीच में झूलता रहा चार पाँच साल तक। उसके बाद जैसे ही इसने पैसा आया, इसने दो साल की फ़ीस एडवांस जमा की, फिर एकदम से ये रॉकेट बना और पंद्रह पैसे से सीधे पहुंचा एक रुपया पिछहत्तर पैसे का इसने हाई मारा। उसके बाद फिर से अब ये नीचे की ओर है, थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग आई और रसिया और यूक्रेन की जो वॉर हुई थी उससे भी कुछ इफेक्ट पड़ा। तो चलिए कंपनी के बारे में आगे देख लेते हैं। और यदि अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसी ही वीडियो आपको हमेशा मिलती रहें। और वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक भी कीजिएगा। देखिए, कंपनी का नाम है विशेष इन्फोटेक्निक लिमिटेड। देखिए, ये जो है एक सॉफ्टवेयर कंपनी है, IT company है और इसका जो बिजनेस है, देखिए बिजनेस बहुत दूर दूर तक इसका फैला हुआ है। कुवैत में है, यूएई है, फ्रांस है, यूके, यूएसए, ऑस्ट्रेलिया और सिंगापुर में इसके जो है एक सौ अड़तालीस रीसेलर्स हैं, पाँच सौ अस्सी इसकी रिटेल शॉप हैं, जो एक अच्छा साइंस है और लगभग दो लाख कस्टमर इसके हैं। कंपनी अपनी सेवाएं जो है गवर्नमेंट सेक्टर में देती है, टेलीकॉम में देती है, मैन्युफैक्चरिंग में, एमएनसी, फाइनेंशियल, IT और ट्रांसपोर्ट में और भी अदर्स इसकी सर्विस हैं। लेकिन मेन बिजनेस जो है इनका वो IT का ही है। मार्केट कैप देख लेते हैं कंपनी का। मार्केट कैप है सिर्फ दो सौ पैंतालीस करोड़ का और करंट प्राइस जो चल रहा है पैंसठ पैसे, हाई है इसका एक रुपये पचहत्तर पैसे और लो है पंद्रह पैसे का। और बुक वैल्यू देखिए, बुक वैल्यू से अपने नीचे ट्रेड कर रहा है, लगभग आधे पे ट्रेड कर रहा है, आधे से भी कम बल्कि एक रुपया सोलह पैसे इसकी बुक वैल्यू है।
देखिए, हाल ही में जो है कंपनी ने दो नोटिस जारी किए, जिसमें एक 6 अक्टूबर को आया था जिसमें कि एनुअल जनरल मीटिंग होनी थी, और एक आया फिर 7 अक्टूबर को जिसमें रीपेमेंट के बारे में इनका बताया गया है। तो अब देखिए इसको देख लेते हैं रीपेमेंट ये कैसे करेंगे। चलते हैं सीधे नोटिस पर ही। अभी देखिए हम सीधे नोटिस पर आ चुके हैं। यहाँ देखिए कंपनी ने जो है रीपेमेंट के बारे में बताया है सीधे, और कितना कर्ज है कंपनी के ऊपर आप देख सकते हैं, 29 करोड़ का कर्ज यहाँ कंपनी ने दिखाया है अपना। और नीचे देखेंगे हम मेन चीज़ जो है ये है, देखिए the company has enter into one time settlement with Indian bank, यानी कि इंडियन बैंक के साथ इन्होंने एक वन टाइम सेटलमेंट के लिए कोई प्रस्ताव ही लेके गए होंगे, उसको जो है बैंक ने मान लिया है। ये तीस अक्टूबर दो हज़ार सॉरी तीस अगस्त 2022 को ये लेके गए थे, और इसके जो अनुसार है इन्हें एक बार में 243 लाख रुपए जो है इनको यहाँ चुकाने हैं। अब ये कैसे चुकाएंगे इसको, ये भी इन्होंने दिया हुआ है। देखिए डाउन पेमेंट होगी इसमें चौबीस लाख तीस हज़ार की, उसके बाद छत्तीस लाख पचास हज़ार तीस नवंबर से पहले, सॉरी सितंबर से पहले छत्तीस लाख पचास हज़ार रुपये, उसके बाद इकतीस अक्टूबर तक इन्हें देने हैं साठ लाख पचहत्तर हज़ार रुपये, और उसके बाद एक करोड़ इक्कीस लाख पैंतालीस हज़ार रुपये तीस सितंबर तक चुकाने हैं। और ये अगर कंपनी इसको कर देती है तो देखिए बहुत एक कह सकते हैं कि ये पैंसठ पैसे का शेयर छः रुपये, सात रुपये, दस रुपये तक भी आपको जाता हुआ दिख सकता है। अब देख लेते हैं कंपनी के कुछ प्रोज और कॉन्स। देखिए प्रोज में क्या है, कंपनी debt free है और जो स्टॉक अपना इसका ट्रेडिंग कर रहा है वो बुक वैल्यू से 0.56 टाइम्स कर रहा है। और कौन देख लेते हैं, देखिए company has low interest coverage ratio, और इसके साथ साथ कंपनी जो है बहुत ही बुरी सेल्स ग्रोथ इसने दिखाई है पिछले पाँच सालों में माइनस सत्तर परसेंट की। प्रमोटर होल्डिंग्स लगभग दो परसेंट है, और साथ में देखेंगे लो रिटर्न दे रही है इक्विटी पर माइनस में तीन साल में, पिछले पिछले तीन सालों में लगभग तीस परसेंट की जो प्रमोटर हिस्सेदारी है वो प्रमोटर्स ने सेल की है। इसके कुछ कॉम्पिटिटर देख लेते हैं। देखिए Tata Elxsi, Mphasis, L and T technology, President system और ओरेकल फाइनेंस से साथ में है कोफोर्ज। तो इतनी बड़ी बड़ी कंपनियां इसकी कॉम्पिटिटर हैं। और कंपनी का नाम है देखिए विशेष इन्फोटेक, सबसे नीचे ही आती है, सबसे छोटा मार्केट कैप है इसका 245 करोड़ का। सेल्स देखिएगा, सेल्स जो है पहले 2020 में 9 लाख की थी, 21 में 15 की, फिर 21 के जून के क्वार्टर में 8 की, तो कुल मिला के लगभग 10-15 के आसपास ही ये घूमती रहती है सेल्स भी, बहुत ज़्यादा सेल्स होती नहीं है इसकी। और अगर हम प्रॉफिट देखेंगे तो अभी प्रॉफिट में कंपनी है नहीं, सिर्फ लॉस ही लॉस दिए हैं कंपनी ने।
बैलेंस शीट देखते हैं। देखिए शेयर कैपिटल है 377 का, रिजर्व है इकसठ करोड़ के और बोरोइंग है 23 करोड़ की, तो रिजर्व अच्छे हैं। तो इसमें तो बहुत अच्छी बात है खैर कि रिजर्व हैं कंपनी के पास, लेकिन बोरोइंग है 23 करोड़ की, बहुत ज़्यादा नहीं है, ठीक है। लास्ट में शेयर होल्डिंग पैटर्न देख लेते हैं। देखिए सबसे कमज़ोर चीज़ इसमें लगती है शेयर होल्डिंग पैटर्न। ये कभी देखिए 31% हुआ करती थी, 32%, और आज लगभग 2% है और अट्ठानवे पॉइंट जीरो फाइव परसेंट जो है पब्लिक के पास है। तो सारा माल इन्होंने पब्लिक को पकड़ा दिया है और प्रमोटर्स के पास कुछ भी ज़्यादा है नहीं खोने के लिए। तो देखिए इसमें जो मेरा व्यू रहेगा वो ये रहेगा कि 2000 शेयर लेके मैं डाल सकता हूँ बारह तेरह सौ रुपये के, और long term के लिए अगर चल जाए तो अच्छी बात है, नहीं तो इससे ज़्यादा इन्वेस्ट तो मैं करूँगा नहीं। बाकी आप अपना इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से सलाह ज़रूर लें। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर और सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को।